नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। मैं हूं आपके साथ शिप्रा सैनी। दुनिया में Ukraine रूस संकट के बीच भारत की विदेश नीति का डंका दुनिया में बज रहा है। पाकिस्तान जैसे देश भी अब भारत की विदेश नीति की तारीफ करते नहीं थक रहे हैं। दरअसल जिस तरीके से रूस और Ukraine के बीच संकट गहराया हुआ है, लेकिन अचानक इस बीच हम देख रहे हैं कि 48 घंटे से लेकर अगले 48 घंटे तक दुनिया के कई प्रमुख देशों के प्रतिनिधि भारत आए हैं या फिर भारत आ रहे हैं और इसी कड़ी में वो लगातार राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार Ajit Doval से मुलाकात का सिलसिला भी जारी है। रूस के विदेश मंत्री सर्गेई लावरोव आज दो दिवसीय दौरे पर भारत आ रहे हैं, तो वहीं ब्रिटेन के विदेश मंत्री लिज ट्रस भी आज भारत का दौरा करेंगे। इससे पहले आपको बता दें, अमेरिका के उप राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार दलीप सिंह भारत पहुंचे थे, जबकि जर्मनी के विदेश एवं सुरक्षा नीति सलाहकार जेंस प्लांटर ने भारत दौरे पर वो भी आए और यहां तक कि राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार Ajit Doval से मुलाकात की। इसके अलावा भारत के विदेश मंत्री एस जयशंकर से भी उनकी मुलाकात हुई है। वहीं पिछले हफ्ते हमने देखा कि चीन के विदेश मंत्री वांग यी ने भी भारत का दौरा किया था और इस दौरान उन्होंने राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार Ajit Doval से मुलाकात की थी। इसी के साथ इस सप्ताह हिंद प्रशांत के यूरोपीय संघ के विशेष दूत गैब्रियल विसेटिल दिल्ली आए हैं, ये भी जानकारी सामने आई है। तो किस तरीके से दुनिया के तमाम बड़े देशों के या तो राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार हैं या फिर विदेश मंत्री हैं, वो लगातार जो बड़े चेहरे हैं वो भारत का दौरा कर रहे हैं, क्योंकि भारत ने जिस तरीके से रूस और Ukraine संकट के बीच अपना स्टैंड रखा है, जिस तरीके से भारत ने एक अपना अलग रुख दिखाया है, उसको लेकर भारत की सराहना हर ओर हो रही है। दुनिया के तमाम बड़े देश भारत की इस कूटनीति की तारीफ कर रहे हैं, जिस तरीके से रूस और Ukraine के बीच ये युद्ध छिड़ रहा है। लेकिन भारत की ओर से बार-बार ये कहा गया कि बातचीत के जरिए ही इस पूरे मामले का समाधान होगा। भारत ने रूस के खिलाफ अंतर्राष्ट्रीय मंच पर कोई बयान नहीं दिया, जाहिर तौर पर कोई वोटिंग में हिस्सा भी नहीं लिया और ये कहीं ना कहीं भारत के लिए एक अच्छे बात भी साबित हुई, क्योंकि तमाम दुनिया के बड़े देशों ने भारत की इस कूटनीति की तारीफ की है और यही वजह है कि भारत की जो वैश्विक कूटनीति है वो कहीं ना कहीं अब दुनिया के केंद्र में आ चुकी है, यानी तमाम देशों की निगाहें अब हिंदुस्तान पर टिकी हुई हैं। आपको बता दें, राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार Ajit Doval ने गुरुवार को नई दिल्ली में डच प्रधानमंत्री मार्क रूट के सुरक्षा और विदेश नीति सलाहकार जेफरी वॉन लियावेन से मुलाकात की है। साथ ही आपको ये भी बता दें कि राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार Ajit Doval ने इससे पहले बुधवार को जर्मनी के सुरक्षा और विदेश नीति सलाहकार जेंस प्लांटर के साथ बातचीत की थी और बातचीत में Ukraine में संघर्ष के साथ साथ तमाम द्विपक्षीय मुद्दों पर उनकी बातचीत हुई थी। जिस तरीके से भू राजनीतिक उथल पुथल ये चल रही है, कहीं ना कहीं दुनिया में उस पर भी चर्चा हुई, क्योंकि हम देख रहे हैं कि रूस और Ukraine के बीच जो युद्ध छिड़ा हुआ है उसमें कहीं ना कहीं दुनिया के जो तमाम देश हैं वो दो खेमों में बढ़ चुके हैं। एक तरफ वो खेमा है जो Ukraine का साथ दे रहा है, तो एक तरफ वो खेमा है जो कहीं ना कहीं रूस का साथ दे रहा है। लेकिन भारत ने जिस तरीके से बीच का रास्ता निकाला है, Ukraine और रूस दोनों ही देशों के साथ भारत के प्रधानमंत्री Narendra Modi की इस दौरान बातचीत हुई और बातचीत के दौरान यही कहा गया कि बातचीत दोनों देश आपस में करें तभी इस पूरे मसले का समाधान हो सकता है। इस तरीके से एक दूसरे पर बमबारी करने, एक दूसरे को नुकसान पहुंचाने से कुछ भी नहीं होगा। लेकिन वहीं अमेरिका और तमाम दुनिया के दूसरे देशों ने जिस तरीके से Ukraine को भड़काया, उसका नतीजा ये हुआ कि Ukraine को काफी नुकसान इस पूरे युद्ध के दौरान झेलना पड़ा है और अभी भी कहीं ना कहीं ये जो परिस्थितियां हैं ये Ukraine में बनी हुई हैं। जिस तरीके से रूस लगातार Ukraine पर मिसाइलें दाग रहा है, फिलहाल इस पूरे संघर्ष को लेकर दोनों ही नेताओं के बीच राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार Ajit Doval और साथ ही जर्मनी के सुरक्षा और विदेश नीति सलाहकार जेन्स प्लांटर के साथ बातचीत हुई है। प्लांटर एक दिवसीय भारत यात्रा पर हैं, जिसके बाद वो जापान जाएंगे और जानकारी जो निकलकर सामने आई है उसके मुताबिक बातचीत में डोभाल ने विवाद के शांतिपूर्ण समाधान के लिए भारत के दृष्टिकोण पर जाहिर तौर पर जोर दिया है और ये कहा है कि ये अंतर्राष्ट्रीय कानून, संयुक्त राष्ट्र चार्टर और सभी राज्यों की संप्रभुता और क्षेत्रीय अखंडता के सम्मान पर आधारित है। यानी भारत का स्टैंड क्या है ये साफ तौर पर भारत ने दुनिया के सामने रखा है। और न सिर्फ राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार Ajit Doval से उनकी मुलाकात हुई है, बल्कि प्लांटर ने विदेश मंत्री एस जयशंकर से भी मुलाकात की है। बाकायदा विदेश मंत्री की ओर से ट्वीट किया गया और ये बताया गया कि जर्मनी के चांसलर के विदेश और सुरक्षा नीति सलाहकार जेन्स प्लांटर से उनकी मुलाकात हुई। जाहिर तौर पर हमारी बातचीत Ukraine की स्थिति पर केंद्रित रही है। Ukraine संकट के बीच प्लांटर एक दिन के भारत दौरे पर आए हैं। प्लांटर से बातचीत में डोभाल ने सभी राष्ट्रों की संप्रभुता, क्षेत्रीय अखंडता के अनुरूप विवाद के शांतिपूर्ण समाधान पर जोर दिया है। दोनों पक्षों ने कई द्विपक्षीय मुद्दों पर भी बातचीत की है, ये जानकारी भी आ, उनकी तरफ से दी गई है। हालांकि इस बातचीत के दौरान जो जर्मनी के विदेश नीति सलाहकार थे प्लांटर, उन्होंने रूस पर पश्चिमी प्रतिबंधों के प्रभाव को सुनिश्चित करने का भी आह्वान किया। प्लांटर ने यह भी कहा कि अगर रूसी आक्रमण को रोका नहीं गया तो दुनिया के लिए बड़े परिणाम होंगे। उन्होंने रूसी हमले को अंतर्राष्ट्रीय मानदंडों और नियमों का खुला और उल्लंघन साफ तौर पर करार दिया। लेकिन भारत ने ना रूस का साथ दिया, ना Ukraine को चुना। भारत ने साफ तौर पर यह कहा कि भारत की प्राथमिकता ये है कि Ukraine में जो भारतीय फंसे हुए हैं उन्हें निकाला जाए और भारत की ये कूटनीतिक जीत ही है कि भारत अपने एक एक नागरिक को वहां से निकालने में कामयाब रहा है। और यही वजह है कि दुनिया के तमाम देशों के जो बड़े लीडर्स हैं वो अब भारत का रुख कर रहे हैं। एक के बाद एक हम देख रहे हैं कि किस तरीके से जर्मनी से लेकर अब तमाम देशों के जो विदेश सलाहकार हैं या फिर जो राष्ट्रीय सलाहकार हैं वो लगातार भारत का रुख कर रहे हैं और भारत के तमाम बड़े लीडर से बातचीत कर रहे हैं। इसी कड़ी में आपको बता दें, NSA Ajit Doval ने नई दिल्ली में डच प्रधानमंत्री मार्क रूट के सुरक्षा और नीति सलाहकार जेफरी वॉन नियोफिन से भी मुलाकात की है। दोनों बड़े सुरक्षा सलाहकारों ने Ukraine की स्थिति समेत तमाम द्विपक्षीय मुद्दों पर बातचीत की है। ये जानकारी सामने आई है। इस बैठक के दौरान NSA Ajit Doval और उनके डच समकक्ष ने अपने अपने क्षेत्रों में हाल ही की भू राजनीतिक घटनाओं पर भी चर्चा की। दोनों अधिकारियों ने इन मुद्दों पर लगे रहने और आपसी हित में मुद्दों पर नीतिगत बातचीत के माध्यम से अपने संपर्कों को गहन करने और भारत और नीदरलैंड के महत्व को रेखांकित किया है। यानी किस तरीके से दोनों देश आपस में बेहतर तालमेल बैठा सकते हैं, इसको लेकर चर्चा हुई है। बता दें कि डच और भारत के बीच जो तमाम समझौते चल रहे हैं, रक्षा, सुरक्षा और आतंकवाद विरोधी सहयोग का विस्तार करके दोनों देशों के बीच साझेदारी को और मजबूत करने पर भी सहमति बनी है। वे निकट संपर्क में रहने के लिए भी दोनों देश सहमत हुए हैं। लेकिन इसके अलावा बड़ी जानकारी ये है कि दरअसल इस साल भारत और नीदरलैंड के बीच द्विपक्षीय संबंधों की स्थापना की पिछहत्तरवीं वर्षगांठ है और इस मौके पर राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद देश के राजा और रानी के निमंत्रण पर 4 से 7 अप्रैल तक नीदरलैंड की राजकीय यात्रा पर हैं। यानी नीदरलैंड के राजा और रानी की ओर से उन्हें आमंत्रित किया गया है और राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद अब वहां 4 से 7 अप्रैल को नीदरलैंड की यात्रा पर जाएंगे। तो जैसा कि हमने आपको जानकारी दी कि एक तरफ Ukraine और रूस के बीच कहीं ना कहीं संकट गहराया हुआ है और इसके चलते कई देशों को आर्थिक नुकसान भी झेलना पड़ा है, लेकिन भारत की जो कूटनीति है, भारत की जो रूस के साथ दोस्ती है, भारत की जो Ukraine के साथ संबंध है, कहीं ना कहीं ये उनका ही नतीजा है कि भारत ने संबंधों को बिगाड़ने के बजाय कहीं ना कहीं उसमें सुधार करने की कोशिश की है। Ukraine के साथ भारत ने बातचीत की, भारत के प्रधानमंत्री की Ukraine के राष्ट्रपति जेलेंस्की से बातचीत हुई। इसके अलावा इस पूरे युद्ध के दौरान जब युद्ध चरम पर था तो उस वक्त रूस के राष्ट्रपति से भी लगातार भारत के प्रधानमंत्री Narendra Modi संपर्क में रहे, उनसे फोन पर बातचीत हुई और साफ तौर पर यह कहा गया कि युद्ध से नहीं बातचीत से ही समाधान होगा और भारत ने अपना रुख स्पष्ट किया था कि वो सबसे पहले भारतीयों को प्राथमिकता देगा। रूस के साथ भारत के क्या रिश्ते हैं, किस तरीके से भारत कूटनीतिक रिश्ते मजबूत करता है, उसका सबसे बड़ा उदाहरण ये है कि जब Ukraine में तमाम लोग फंसे हुए थे तो उस वक्त भारतीय जो तिरंगा था वो कहीं ना कहीं Ukraine में फंसे भारतीयों के लिए एक बड़ा योगदान कहीं ना कहीं देता नजर आया, क्योंकि जिस तरीके से तिरंगा लगाकर बसों को वहां से निकलने की अनुमति रूसी सेना की ओर से दी गई, वो अपने आप में ये बताता है कि किस तरीके से भारत ने तमाम दुनिया के बड़े देशों के साथ बीते कुछ सालों में बेहद रिश्ते जो हैं वो मजबूत किए हैं। और जाहिर तौर पर अगर श्रेय जाता है तो वो किसी और को नहीं बल्कि देश के प्रधानमंत्री को जाता है, क्योंकि प्रधानमंत्री की जिन विदेश यात्राओं पर विपक्ष लगातार सवाल उठाता है, लेकिन उन्हीं विदेश यात्राओं के बदौलत आज ये भारत कहीं ना कहीं दुनिया में अपने आप को मजबूती से स्थापित कर रहा है। और, और इसी कड़ी में आपको बता दें, जो चीन के विदेश मंत्री हैं वांग यी, वो भारत दौरे पर आए थे। उन्होंने राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार Ajit Doval से करीब एक घंटे पर बातचीत की थी। इस बातचीत के दौरान भारत ने साफ तौर पर यह कहा कि बॉर्डर क्षेत्र से बचे हुए इलाके में जल्द और पूरी तरह से सेना को हटाए जाने की जरूरत है ताकि द्विपक्षीय संबंध स्वाभाविक रास्ते पर आ सके। यानी चीन जो है वो बॉर्डर से तमाम जो उनकी सेना है उन्हें हटाएं, तभी द्विपक्षीय बातचीत होगी। हालांकि न्योता जो है वो भारत के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार को भी चीन की ओर से दिया गया है, लेकिन भारत का रुख स्पष्ट है कि चीन अपनी सेना को हटाए तभी शांति की बहाली में आपसी विश्वास बनाने में दोनों देशों को मदद मिलेगी। तो Ukraine और रूस के बीच गहराए इस संकट के बीच भारत कहीं ना कहीं कूटनीतिक रूप से बेहद मजबूत देश बन चुका है। भारत की वैश्विक कूटनीति आ, कहीं ना कहीं अब केंद्र में आ चुकी है। यही वजह है कि इस तरीके से दुनिया के कई प्रमुख देशों के प्रतिनिधि लगातार भारत आ रहे हैं, भारत की यात्रा कर रहे हैं, तमाम प्रमुखों से मुलाकात कर रहे हैं, चाहे फिर वो विदेश मंत्री एस जयशंकर हों या फिर भारत के प्रधानमंत्री Narendra Modi या फिर राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार Ajit Doval. फिलहाल आपकी इस पूरे मामले पर क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।